Hello friends, welcome back to our channel. So आज की वीडियो हमारी होगी COIN BASE की एयर ड्रॉप के बारे में। देखिए, कमिटमेंट कुछ नहीं है, होप है कि मे बी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं कि आपको बेस टोकन एल टू के ऊपर देखने को मिल सकता है। तो इसके क्या स्टेप्स होंगे उसके बारे में हम बात करेंगे। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे आपको एयर ड्रॉप्स के बारे में और ऐसे हंड्रेड एक्स जेम के बारे में मैं इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगा। तो सबसे पहले क्या करना हमें, हमने सबसे पहले क्या करना है, तो आप देख सकते हैं कि आपके पास METAMASK होना चाहिए। METAMASK अगर आपके पास है, अगर नहीं भी है तो आप COINBASE का एक्सटेंशन यूज़ कर सकते हैं, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकती है इस एयर ड्रॉप को हंट करने के लिए। तो अभी फ़िलहाल मैं METAMASK यूज़ कर रहा हूँ। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि तीन चार स्टेप्स होंगे COINBASE की एयर ड्रॉप को ग्रैब करने के लिए। सबसे पहले हमें यहाँ पर फॉसेट चाहिए। फॉसेट कौन से चाहिए, तो फॉसेट लेने के लिए हमें सबसे पहले ये एक वेबसाइट है जो सबसे अच्छी वेबसाइट है। देखिए आजकल फॉसेट मिलना बहुत ही हार्ड हो चुका है और सबसे पहले फॉसेट फ्री में मिल जाते थे, आजकल वो बोलते हैं कि point zero one E T H आपका मेन नेट के ऊपर होना चाहिए तो ही हम आपको फॉसेट देंगे। तो सबसे अच्छा ये है कि आप ये वेबसाइट है जैसे कि test net bridge dot com, यहाँ पर आप आ जाइएगा। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के ऊपर दे दूंगा। कुछ नहीं करना, यहाँ से आप अपने वॉलेट को कनेक्ट कीजिए। जैसे मैं अभी आपके सामने कनेक्ट कर रहा हूँ METAMASK के साथ इसको कनेक्ट किया। अगर आप COINBASE की एक्सटेंशन यूज़ करें तो आप वहाँ पर भी इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये कनेक्ट होने के बाद कुछ नहीं करना, यहाँ पर आपको दो तीन ऑप्शंस दिख रहे होंगे कि आप Optimism E T H, Arbitrum E T H, E T H जो मेन नेट वाला, देखिए हमने मेन नेट के ऊपर तो जाना ही नहीं है। अगर मेन नेट के ऊपर चले गए तो फिर तो पैसे की बर्बादी है। तो हम आर्बिट्रम का ई टी एच अपने वॉलेट से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से जितना हो सकता है हमारे पास like point zero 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 one जितना हमें चाहिए, लाइक हमें एक ई टी एच चाहिए या दो ई टी एच चाहिए, वो हम यहाँ से बाय कर लेंगे। तो इसी प्रकार आप देख सकते हैं, तो मैंने पॉइंट ट्रिपल जीरो वन का ई टी एच बाय करने की बाय करूंगा तो मुझे one point two one Goerli E T H यहाँ से मिल जाएगा। तो यहाँ से मैं इसको क्लिक करूंगा, अपनी जो ट्रांजेक्शन होगी उसको मैं कंफर्म कर दूंगा। तो let's see, देखते हैं कि कितना टाइम लगता है। यहाँ तक मुझे लग रहा है कि टू टू थ्री मिनट्स के अंदर ये आपको रिसीव हो जाएंगे आपके वॉलेट के अंदर। ये सबसे अच्छा मेथड है, आप देख सकते हैं मेरे सामने सेवेंटी फाइव सेंट की टोटल फीस लग रही है टोटल। तो आप यहाँ से इसको कनेक्ट करके और जो फॉसेट होंगे वो आप यहाँ पर ले पाएंगे। तो देखिए ये ट्रांजैक्शन सबमिट हो चुकी है और I think मेरा ये टास्क फर्स्ट जो स्टेप था फॉसेट लेने का वो मुझे मिल चुका है। तो तकरीबन मुझे दो तीन मिनट वेट करने के बाद मुझे जो ई टी एच के जो फॉसेट थे वो मुझे मिल चुके हैं। तो मैं आपको फिर से रिपीट कर देता हूँ ये कैसे आपने बाय करने हैं। तो देखिए मैंने कुछ नहीं किया, अपने METAMASK इसको कनेक्ट किया, आर्बिट्रम की चेन सेलेक्ट की, आर्बिट्रम के ऊपर जो ई टी एच पड़ा हुआ था, जो मेन ई टी एच था, जो आर्बिट्रम वाला ई टी एच है, उससे या ऑप्टिमिज्म का है उससे भी बात बन जाएगी आपकी। ये दो ही चाहिए हमें, आर्बिट्रम का या ऑप्टिमिज्म का। मैंने आर्बिट्रम की ई टी एच से पचास सेंट का ईटीएच दिया और उसके अगेंस्ट 1.27 ईटीएच जो फॉसेट का वो ले चुका हूँ। अब सेकंड स्टेप हमारा क्या होगा, सेकंड स्टेप के अंदर आप देख सकते हैं हमें BRIDGE करना है। BRIDGE क्या करना है, जो हमें जो फॉसेट मिले हुए हैं गरोली टू बेस गरोली के अंदर हमें फॉसेट करना हो। अभी आप देख सकते हैं ये फॉसेट जो मैंने लिए थे वो मुझे मिल चुके हैं। अभी मैं इसको वॉलेट को कनेक्ट करूंगा, यहाँ से आप देख सकते हैं मैं METAMASK के साथ कनेक्ट करना चाहता हूँ, तो METAMASK के साथ मैंने कनेक्ट किया। अभी आप देख सकते हैं मेरे पास ऑलरेडी 1.27 है, तो लाइक मैं 0.25 को ही परमिशन दे रहा हूँ कि वो गरोली से निकलकर बेस के ऊपर चले जाएं। तो यहाँ पर मैं इसको स्विच नेटवर्क ये ऑटोमेटिकली आपको बता देगा क्या क्या करना है, तो आप जैसे जैसे इंस्ट्रक्शंस ये आपको देगा तो आप इसको फॉलो कीजिए। तो यहाँ से फिर से इसको क्लिक कीजिए और ये डिपॉजिट के ऊपर कंफर्म कर दीजिए अपने डिपॉजिट को। तो ये हमारी जो फर्स्ट ट्रांजैक्शन होगी वो हमारी यहाँ से कंप्लीट हो चुकी है। तो यानी कहने का मतलब है कि अभी हमारा जो, जो फॉसेट था गरोली वाला वो यहाँ से निकल के बेस के ऊपर जा चुका है। तो इसके लिए फिर से वेट करना पड़ेगा हमें तकरीबन वन टू टू मिनट। तो let's see उसको लिए हमें वेट करना पड़ेगा। तो आफ्टर एक से दो मिनट वेटिंग करने के बाद अभी आप देख सकते हैं कि जो विड्रॉ के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक कीजिएगा तो इसका मतलब ये है कि हमारे पास बेस के ऊपर जो मैंने point two five E T S send किया था वो मुझे मिल चुका है। तो अभी हमें क्या करना है, हम फिर इसको वाइस वर्सा कर देंगे, यानी कि अभी हम जैसे पॉइंट टू फाइव है तो अभी हम इससे कम लाइक पॉइंट जीरो फाइव E T H को वापस बेस से निकाल कर गरोली के ऊपर सेंड कर देंगे, यानी हम इसको विड्रॉ कर देंगे और ये बोलेगा कि आप नेटवर्क को स्विच कर लीजिए, तो हम नेटवर्क को स्विच कर लेंगे। जो इंस्ट्रक्शंस ये आपको दे रहा है आपने वैसी की वैसी ही इसको फॉलो करनी है और इसके बाद फिर से हम इसको विड्रॉ के ऊपर क्लिक करेंगे और ये हमारी जो दो ट्रांजेक्शन्स हो जाएंगी वो आपके सामने यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी हैं। तो ये दो ट्रांजेक्शन है वो मैंने कंप्लीट कर ली हुई है। तो then इसके बाद क्या करेंगे, एक बार हमने डिपॉजिट करना है और एक बार हमने विड्रॉ करना है। आप मल्टीपल टाइम भी आप कर सकते हैं, ऐसी बड़ी बात नहीं है, जितना आप करना चाहें उतना कर सकते हैं। और श्योरिटी रखिएगा जो बेस गरोली है उसके ऊपर कम से कम पॉइंट वन ई टी एच रहना चाहिए कम से कम, क्योंकि उसके लिए हमें फर्दर टास्क भी करने पड़ सकते हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट टास्क, नेक्स्ट स्टेप होगा उसके अंदर क्या है, ये जो एड्रेस होगा जैसे थर्ड वेब डॉट कॉम है, इसके ऊपर हम एक स्मार्ट CONTRACT को रन करेंगे, यानी एक स्मार्ट CONTRACT होगा उसको हम DEPLOY करेंगे और उसके बाद क्या करेंगे वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये लिंक होगा, ये भी आपको मैं डिस्क्रिप्शन के ऊपर दे दूंगा। ये वेबसाइट ऐसे ओपन हो जाएगी। उसके बाद कुछ नहीं करना, यहाँ से हम सीधा इसको METAMASK के साथ कनेक्ट करेंगे। आप देख सकते हैं METAMASK के साथ ये कनेक्ट हो चुका है। यहाँ पर DEPLOY नाउ का ऑप्शन आ रहा होगा, तो आपने यहाँ पर क्लिक करना है DEPLOY नाउ, नाउ के ऊपर। जैसे ये DEPLOY नाउ के ऊपर ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर नेम, नेम यानी कोई भी आप नेम दे सकते हैं। जैसे मैं क्रिप्टो मैन नाम का, क्रिप्टो मैन नाम का दे दिया मैंने नाम। और सिंबल क्या होगा, सिंबल आप कुछ भी दे सकते हैं, जस्ट लाइक रिवर, मैंने रिवर का सिंबल दे दिया हुआ। डिस्क्रिप्शन के ऊपर आप कुछ भी लिख सकते हैं, ऑल गुड ऑल गुड। तो यहाँ पर जो परसेंटेज होगी, जैसे आप वन परसेंट, टू परसेंट जितने भी आप देना चाहते हैं वो यहाँ पर आप दे सकते हैं। तो यहाँ पर आपको देखिएगा ये नीचे आपको दिख रहा होगा कि बेस गोरोली का टेस्टनेट होगा, ये आपने यहाँ पर दिख रहा होगा आपको। तो उसके बाद यहाँ पर आप DEPLOY ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे आप DEPLOY कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर ये क्लिक करेंगे तो जो आपसे परमिशन मांगेगा METAMASK के ऊपर, तो वही सेम है जैसे METAMASK का आपका ओपन होगा तो आपने यहाँ पर परमिशंस DEPLOY करनी है। तो एक बात यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि जब आप यहाँ पर सबमिट करेंगे, कई बार यहाँ पर ईटीएच भी लिखा आ सकता है या गरोली भी लिखा आ सकता है, तो आपने वहाँ पर बेस नेटवर्क को सिलेक्ट करना, बेस कॉइन वाला जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको आपने सिलेक्ट करना है नेटवर्क के ऊपर। वो नीचे होगा, वैसे ऑटोमेटिकली भी होता है, अगर नहीं मिलेगा तो वो खुद आपको मैनुअली वो करना पड़ेगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि METAMASK के ऊपर ये ओपन हो चुका है। यहाँ पर मैंने इसको परमिशन दे दिया, कंफर्म्ड कर दिया हुआ है। तो let's see, wait करते हैं कि ये कब तक हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट है वो एड ऑन हो जाएगा इस वेबसाइट के ऊपर। राइट नाउ भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एडिंग ऑन डेस्कटॉप के ऊपर आना जी स्टार्ट हो चुका है और फिर से हमारा METAMASK ओपन हो चुका है। तो इसके अंदर हमें फिर से साइन अप करना पड़ेगा, तो ये आप परमिशन यहाँ पर दे देंगे। तो मैंने ये इसको साइन कर दिया हुआ है, तो यानी कि ऑलमोस्ट हमारा जो कॉन्ट्रैक्ट था वो कंप्लीट हो चुका है। जस्ट अभी वेट करते हैं, just like a twenty thirty second. Then अभी आप देखिए थर्टी टू वन मिनट का टाइम लगा, ये ऑटोमेटिकली जो आपकी जो वेबसाइट होगी वो रिफ्रेश होगी। अभी आप देख सकते हैं जैसे मैंने क्रिप्टो मैन के ऊपर ये कॉन्ट्रैक्ट बनाया हुआ है, इसके अंदर आप देख सकते हैं ये जो हमें एड्रेस है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट एड्रेस है, ये हमारा कॉन्ट्रैक्ट एड्रेस है, इसी को हमने कॉपी करना है। तो इसको हम कॉपी कर लेंगे, ये मैंने कॉपी कर लिया। अब फर्दर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट स्टेप होगा उसके ऊपर आप आ जाएंगे। नेक्स्ट स्टेप हमारा है कि QUEST के ऊपर आएंगे। QUEST के ऊपर आने के बाद आप फिर से अपने वॉलेट के साथ इसको कनेक्ट करेंगे। तो मैं फिर से इसको कनेक्ट कर रहा हूँ, तो ये मेरा METAMASK के साथ कनेक्ट हो रहा है। अभी आपके सामने ही है, जो भी कर रहा हूँ सारा लाइव टेलीकास्ट कर रहा हूँ आपके सामने। तो इसके बाद इसको मैंने कनेक्ट कर लिया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ऑप्शन आ रहा होगा कि स्टार्ट QUEST, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे स्टार्ट QUEST के ऊपर। तो यहाँ पर I accept continue करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसके अंदर आपको फिर से कंटिन्यू का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपने यहाँ पर फिर से इसको क्लिक करना है। तो ये स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट जो हमने लास्ट आपको बताया था कि जो आपकी जो DEPLOY करेंगे जहाँ पर अपना कॉन्ट्रैक्ट, वहाँ पर ये वाला जो एड्रेस होगा जो सिक्स थ्री जो लास्ट में आपको दिख रहा होगा, आपका तो वैसे कोई और होगा। तो यहाँ पर आप कॉपी करेंगे, कॉपी करने के बाद यहाँ पर आप इसको पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद ये वेरीफाइड करेगा कि ये कॉन्ट्रैक्ट सही है कि नहीं है। यहाँ पर दिखाएगा nice work, this is a valid smart contract. तो अभी यहाँ पर आप कंटिन्यू करेंगे तो यहाँ पर आप, फिर उसके बाद आपको एक और ऑप्शन दिखेगा कि मिंट एनएफटी। तो यानी जो ये वाली एनएफटी होगी ये तभी आप मिंट कर पाएंगे अगर आपका स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट जो बना हुआ है ये वाला ये राइट होगा। तो डेफिनेटली वो राइट ही होगा हंड्रेड परसेंट। जैसे मैं अभी आपको बता रहा, अगर वैसे करेंगे तो डेफिनेटली होगा। फिर यहाँ पर आप मिंट एनएफटी के ऊपर क्लिक करेंगे तो फिर वो आपका METAMASK ओपन होगा, तो हम वहां पर इसको परमिशन देंगे।
तो राइट नाउ अभी देख सकते हैं तो ये अभी ओपन हो चुका है। तो यहाँ पर हम कंफर्म्ड कर देंगे। कंफर्म्ड करने के बाद आप देखेंगे कि ये हमारा रिकॉग्नाइज करना स्टार्ट कर चुका है। तो let's wait it ten to twenty second तक हम इसको वेट करेंगे। तो ये एनएफटी क्लेम्ड हो चुकी है। सो ये इंपॉर्टेंट टास्क थे जो मैंने आपको बता दिए हुए हैं करने के लिए। और लास्ट जो टास्क क्या है वो है आपका GUILD का। GUILD के टास्क के अंदर क्या करेंगे, सेम वही करेंगे, अपने वॉलेट को कनेक्ट करेंगे। वॉलेट को कनेक्ट करने के बाद फिर आप जो भी इनके ये फुलफिल्ड टास्क होंगे, जैसे कि फॉलो कीजिए, build on build on base वाले ट्विटर हैंडल को फॉलो कीजिए, COIN BASE के ट्विटर हैंडल को फॉलो कीजिए, फिर इनके डिस्कॉर्ड को फॉलो कीजिए। तो ये एक्टिविटीज लास्ट की एक्टिविटी है, ये बाद में कर लेना। जो मैंने मोटा मोटा आपको बताना था वो मैंने बता दिया हुआ है कि क्या क्या आपने करना है। जो सबसे पहले आपने METAMASK को ओपन करना, अगर आपके पास FAUCET नहीं है तो आपने कुछ ETH यानी एक या दो डॉलर की ETH अपने METAMASK के ऊपर सेंड कर देनी है आर्बिट्रम की चेन के ऊपर। वहां से आप FAUCET के अंदर कन्वर्ट कर लेंगे, छोटा सा फीस देंगे, एक ETH इनफ है जो तीस सेंट से लेकर पचास सेंट का मिल जाएगा। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर BRIDGE करना है। जब आपको वो FAUCET मिल जाएंगे तकरीबन चार से पाँच मिनट का टाइम लगेगा FAUCET को आने के लिए। एक बार आपने डिपॉजिट करना है, एक बार आपने विड्रॉ करना है। मिनिमम मैक्सिमम टाइम आप जितना मर्जी कर सकती हैं। और बेस के ऊपर कम से कम पॉइंट वन ETH आपका मिनिमम रहना चाहिए, यानी कि उसके उसके उसको आपने विड्रॉ नहीं करना, वो कम से कम वहां पर होल्डिंग के ऊपर रहना चाहिए पॉइंट वन ETH। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद ये CONTRACT है, इसको हमने DEPLOY किया, वो मैं आपको इसका लिंक दे दूंगा। उसके बाद हमने QUEST किया, QUEST के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन मांगी वहां पर हमने अपने स्मार्ट CONTRACT को वेरीफाइड किया और NFT क्लेम किया। और लास्ट के अंदर आएगा हमारा GUILD का ऑप्शन। तो ये आज की वीडियो थी, थोड़ी लेंथी वीडियो है, बट डेफिनेटली अगर एयरड्रॉप हंट करनी है तो थोड़ा नॉलेज होना मस्ट इंपॉर्टेंट है। Thank you guys.